नमस्कार, स्वागत है आप लोग का एक नए वीडियो में। मैं हूं श्रवण कुमार सागर और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel sagar coaching centre bhagwanpur। इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर के आए हैं एनएमएस और एनटीएससी एग्जाम में पूछे जाने वाले सीरीज चैप्टर के रीजनिंग का सॉल्यूशन। सीरीज चैप्टर से आपको 15 से 20 रीजनिंग हर बार पूछा जाता है एनएमएस और एनटीएससी एग्जाम में। चाहे तो आप पिछले 10 वर्षों का क्वेश्चन देख सकते हैं, हर बार इनसे पूछा जाता है। तो आज की वीडियो में सीरीज चैप्टर का हर एक प्रकार का रीजनिंग का सोल्यूशन करेंगे। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आपका 15 नंबर एनएमएस या एनटीएससी एग्जाम में कंफर्म हो जाएगा। तो इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। ये पहला क्वेश्चन इस तरह से है आपके सामने कि जीरो है, सिक्स है, ट्वेंटी फोर है, सिक्सटी है, वन हंड्रेड ट्वेंटी है, टू हंड्रेड टेन है। तो नेक्स्ट क्या होगा ये हमें निकालना है। ये सभी क्या होता है, क्रम में होता है। तो यह क्रम कैसे बन सकता है, प्लस करके हो सकता है, माइनस करके हो सकता है, इंटू करके हो सकता है, डिवाइड करके हो सकता है, स्क्वायर करके हो सकता है, उसके बाद क्यूब करके हो सकता है, इसी तरह से जो है रूट करके हो सकता है, क्यूब करके हो सकता है। तो यानी किसी भी तरह से यह क्रम में आना चाहिए तो हो जाएगा। तो इसमें कौन सा क्रम लिया गया, चलिए इसको देखते हैं। अगर आपके पास कॉपी पेन हो तो लेकर के बैठे हैं और इसको सॉल्व करने का प्रयास करें। आप चाहे तो वीडियो को रोक सकते हैं और इसको सॉल्व करें और फिर जो हमारा आंसर आएगा उससे आपको मिलाना है। इससे आपकी तैयारी का भी पता चलेगा कि आपकी तैयारी अभी तक कितनी हो पाई है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। जीरो कैसे आएगा, देखिए एक का घन लेंगे, चलिए ठीक से लिखते हैं, एक का घन लेते हैं और उसमें से एक घटाते हैं, तो एक का घन एक ही होता है, एक घटाएंगे जीरो आ जाएगा। छः कैसे होगा, तो दो का घन लेंगे, इसमें से दो को घटाएंगे। चौबीस कैसे होगा, तो तीन का घन लेंगे और इसमें से तीन को घटाएंगे, चौबीस हो गया। साठ कैसे आएगा, तो चार का घन लेंगे और उसमें से चार को घटाएंगे, तो चार का घन होता है चौंसठ में चार घटाएंगे साठ हो जाएगा। उसी तरह से एक सौ बीस कैसे होगा, तो पाँच के घन में से पाँच घटाने से। दो सौ दस कैसे होगा, तो छः के घन में से छः को घटाने से। तो इसी तरह से अगला निकालना है, तो अब एक दो तीन चार पाँच छः तक आया था, तो अब क्या करेंगे, सात के घन में से सात को घटाएंगे, तो सात का घन होता है तीन सौ तैंतालीस, सात सौ उनचास तीन सौ तैंतालीस में से अगर हम सात को घटाते हैं तो क्या निकल के आएगा, तीन सौ छत्तीस, जो कि हमारा हो जाएगा राइट आंसर, यानी ऑप्शन नंबर थ्री हमारा इसका सही है। अगला क्वेश्चन है, दूसरा है चार है, आठ है, अट्ठाईस है, अस्सी है, दो सौ चौवालीस है, और अगला पूछा जा रहा है कि अगला क्या होगा, तो अगला आपको निकालना है। तो आप इस वीडियो को रोक करके इसको निकालने का प्रयास कर सकते हैं ताकि आपको तैयारी का पता चले। निकाल के रखें और उसके बाद वीडियो चालू करके इसका सॉल्यूशन देखें और देखें कि आपका सही हुआ कि नहीं। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। आपको अगर टाइम लगता है तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं। तो चार से आठ कैसे होगा, तो चलिए इसको देखते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चार से आठ कैसे हो जाएगा, तो ये होगा चार गुना तीन माइनस चार, तो ये हो जाएगा चार तिया बारह में से अगर चार को घटाएंगे तो ये हो जाएगा आठ। फिर आठ से अट्ठाईस हो गया, तो आठ से अट्ठाईस कैसे होगा, तो आठ गुना तीन और प्लस क्या हो जाएगा चार, तो आठ तिया चौबीस और चार क्या हो जाएगा अट्ठाईस। उसी तरह से अट्ठाईस से अस्सी कैसे हो सकता है, तो अट्ठाईस गुना तीन, तो अट्ठाईस तिया चौरासी और इसमें से घटा देंगे चार, तो ये हो जाएगा अस्सी। देखिए क्या पैटर्न बन रहा है, पहले तीन से गुना करके चार घटाया, फिर तीन से गुना करके चार जोड़ा, फिर तीन से गुना करके चार को घटाया। अब फिर क्या करेंगे, एक बार माइनस कर रहा है एक बार प्लस कर रहा है, तो इस बार हम लोग क्या करेंगे, अस्सी में फिर तीन से गुना करेंगे, इस बार चार को क्या करते हैं प्लस, तो आठ तीन दो सौ चालीस और चार दो सौ चौवालीस हो जाता है। इस बार प्लस किए तो अगला बार माइनस करना होगा, तो दो सौ चौवालीस को हम गुना करेंगे तीन से और इसमें माइनस करेंगे चार, तो इस तरह से अगर हम लोग करेंगे तो ये हो जाएगा, अगर इसको सॉल्व करें तो चार तिया बारह, चार तिया बारह, एक तेरह तीन हासिल एक तीन दूनी छः एक सौ सात सौ बत्तीस होता है, और उसमें से अगर चार, ठीक है सात सौ बत्तीस होता है, और इसमें से अगर हम लोग घटाएंगे चार को तो कितना बच जाएगा सात सौ अट्ठाईस। ये हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर ऑप्शन नंबर चार में। देखिए आपका सही हो रहा है कि नहीं। चलिए अगला बत-, बनाते हैं। एक है, चार है, सत्ताईस है, सोलह है, अगला क्या होगा वो बीच में हमको निकालना है, छत्तीस है और तीन सौ तैंतालीस है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसका राइट आंसर क्या निकलने वाला है। तो एक जो है एक कैसे आ सकता है, तो एक आएगा एक का घन, और चार कैसे आएगा तो ये हो जाएगा दो का वर्ग। सत्ताईस कैसे आएगा, ये सत्ताईस कैसे आएगा तीन का घन। सोलह कैसे आएगा तो चार का वर्ग आ जाएगा। उसके बाद अगला क्या होगा, तो देखिए यहाँ पर एक का घन लिया है, फिर दो का वर्ग लिया है, तीन का घन लिया है, चार का वर्ग लिया है, तो अब पाँच का क्या लेना पड़ेगा, एक बार वर्ग ले रहा है एक बार घन, तो पाँच का क्या लेना पड़ेगा घन। अगर हम लोग पाँच का घन निकालते हैं तो कितना होता है एक सौ पच्चीस। तो इस तरह से हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका एक सौ पच्चीस, यानी कि तीसरा नंबर सवाल का सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार। फिर ठीक उसी तरह का सवाल है, श्रृंखला दिया गया अनुक्रम में और इसको हम लोग पूरा देखिए एन एम एस 2014 में ये पूछा गया क्वेश्चन है, तो जो भी सवाल है इसमें सब पूछा गया है। तो इस तरह से अगर इसको सॉल्व करते हैं तो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। इस तरह का कोई भी सवाल पूछेगा तो आप आसानी से बना सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने एक सौ चौंसठ छत्तीस सोलह, तो क्या होगा नेक्स्ट वो हमको पता लगाना है। आप वीडियो को रोक करके ज़रूर इसको प्रयास कीजिए बनाने का, ताकि आपके तैयारी का पता चले, और आपको एक मिनट के अंदर में इसको सॉल्व करने का प्रयास करना है।
क्योंकि नब्बे क्वेश्चन में नब्बे मिनट का समय आपको दिया जाता है, एक क्वेश्चन में एक मिनट का। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। एक सौ कैसे हो सकता है, ये दस का वर्ग है। चौंसठ कैसे होगा, आठ का वर्ग है। छत्तीस कैसे होगा, छः का वर्ग है। सोलह कैसे होगा, तो चार का वर्ग है। अब आपको समझ में आ गया होगा, आठ का वर्ग लिया, दस का वर्ग लिया, आठ का लिया, छः का, चार का, तो अब किसका लेंगे, दो का वर्ग लेंगे, और दो का वर्ग क्या होता है, चार। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए अगला सवाल देखते हैं। पांचवा क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है। एक सौ पच्चीस है, पाँच है, चौंसठ है, चार है, सत्ताईस है, तीन है, आठ है। अगला क्या होगा हमें निकालना है। तो चलिए इसको हम करते हैं सॉल्व। तो देखिए यहाँ पाँच का घन ले लिया एक सौ पच्चीस, उसके बाद क्या हो गया, यहाँ चार का घन चौंसठ, तीन का घन सत्ताईस। तो यहाँ पे अब किसका घन लेंगे, दो का घन लेंगे, ठीक है, दो का घन लेंगे। और एक और डैश है, यानी दो को भरना है, तो इसमें अगला में क्या होगा, चलिए उसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ कैसे है, एक सौ पच्चीस पाँच का घन हो गया। उसके बाद चलिए इसके बाद जो है यहाँ पे देखिए पाँच है, चार है, तीन है, तो इसके बाद क्या हो जाएगा, दो होगा। और उसके बाद क्या हो जाएगा, लास्ट में यहाँ पर क्या आया था, दो का घन, दो आया था, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक। तो इसका सही आंसर क्या निकल के आ रहा है, ऑप्शन नंबर एक। ठीक है, देखिए यहाँ पाँच का घन एक सौ पच्चीस, चार का चौंसठ, तो तीन का सत्ताईस, दो का आठ। तो अब किसका घन, दो का आठ होगा ना, तो दो लेंगे, तो दो किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर एक में है, तो यहाँ से पता चल जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। छठा प्रश्न है, तेईस है, उन्नीस है, सत्रह है, तेरह है, ग्यारह है। तो इसको सॉल्व करते हैं। तो अगर कम का डिफरेंस रहे तो वो अंत घटाव करके बनता है। देखिए तेईस से उन्नीस क्या है, माइनस चार किया है, उन्नीस से सत्रह माइनस दो किया है, सत्रह से तेरह माइनस चार किया है, तेरह से ग्यारह माइनस दो किया है। देखिए एक बार चार घटा रहा है, एक बार दो घटा रहा है, एक बार चार, एक बार दो, तो इस बार क्या घटाएंगे, चार घटाएंगे। अगर ग्यारह में से चार घटाते हैं तो क्या बचता है, यहाँ ग्यारह में से चार को घटाएंगे तो क्या बचेगा, सात। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, सत्ताईस है, चौंसठ है, चौंसठ है, इक्यासी, एक सौ पच्चीस है। यहाँ पर क्या होगा, हमको निकालना है, और दो सौ सोलह है। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप वीडियो को रोक करके जरूर इसको बनाने का प्रयास करें ताकि ताकि आपको तैयारी का पता चल सके। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर एजुकेशन से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी आपको समय समय पर दी जाती है। साथ ही कई प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी भी आपको इसी चैनल के माध्यम से करना होता है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। सातवां प्रश्न है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
तो इसको अगर हम लोग सॉल्व करें तो सत्ताईस कैसे होगा, चलिए देखिए ये हो गया तीन का घन। उसके बाद चौंसठ है, चौंसठ कैसे हो सकता है, ये आठ का वर्ग है। फिर चौंसठ है, ये कैसे हो सकता है, चार का घन हो सकता है। इक्यासी कैसे हो सकता है, नौ का वर्ग। एक सौ पच्चीस कैसे हो सकता है, पाँच का घन। उसके बाद अगला निकालना था हमको, तो देखिए यहाँ पर तीन का घन लिया, उसके बाद जो है आठ का वर्ग लिया, फिर चार का घन लिया, तो एक छोड़ करके एक घन ले रहा है और एक छोड़ करके एक वर्ग, तो यहाँ आठ का वर्ग लिया था, यहाँ नौ का, तो अब निश्चित रूप से यहाँ किसका वर्ग लेंगे, दस का। तो अगर दस का वर्ग कितना हो जाएगा, एक सौ, तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपको समझने में दिक्कत होता है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि हम थोड़ा धीरे से बता पाएँ। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो ये किस तरह से है, यहाँ पे देखिए दस से एक जोड़ दिया, ग्यारह बारह तेरह, यानी एक एक जोड़ रहा है। और नीचे दूसरा देखते हैं, दूसरे नंबर तो ग्यारह से तेरह दो जोड़ रहा है, तेरह से पंद्रह दो जोड़ रहा है, तो पंद्रह से अब क्या हो जाएगा सत्रह, पंद्रह से क्या हो जाएगा सत्रह, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट प्रश्न है एक सौ बाईस, एक सौ पैंतालीस, एक सौ सत्तर, एक सौ संतानवे, दो सौ छब्बीस। तो अगर इसको हम लोग सॉल्व करें तो इस तरह के प्रश्न जहाँ वर्ग और घन से नहीं हो पा रहा हो तो जोड़ और घटाव का होता है। तो चलिए इसको, इसका डिफरेंस देख लेते हैं। एक सौ पैंतालीस में से अगर हम लोग एक सौ बाईस को घटाते हैं तो पाँच में से यानी तेईस बच जाएगा, और अगर इसमें से इसको घटाते हैं तो दस में से पाँच पच्चीस बचता है, और इसके बीच में अगर इसको घटाते हैं तो सत्ताईस बचता है, इसमें से इसको घटाते हैं तो उनतीस बचता है। देखिए पहले तेईस, तेईस का डिफरेंस है, फिर पच्चीस का डिफरेंस है, फिर सत्ताईस का, फिर उनतीस का, तो नेक्स्ट में कितना का डिफरेंस होना चाहिए, इकतीस का, दो दो बढ़ा रहा है। तो अब हम लोग इसमें क्या करते हैं, इकतीस को प्लस कर देते हैं, तो छः एक सात और ये हो गया तीन दो पाँच और दो दो सौ संतावन, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न है एक सौ दो है, तिरासी है, छियासठ है, इक्यावन है, अड़तीस है। अगर इसको हम लोग सॉल्व करें तो क्या आ सकता है, चलिए देखते हैं। अगर इसका डिफरेंस वाले देख लेते हैं, एक सौ दो में से अगर हम लोग तिरासी को घटाते हैं तो उन्नीस का डिफरेंस है, तिरासी में से छियासठ को घटाते हैं सत्रह का डिफरेंस है, छियासठ में से इक्यावन को घटाते हैं पंद्रह का डिफरेंस है, इक्यावन में से अड़तीस को अगर घटाएं तो तेरह का डिफरेंस है। देखिए उन्नीस सत्रह पंद्रह तेरह, अब क्या माइनस करना है ग्यारह। अगर अड़तीस में से ग्यारह घटा दे हम लोग तो कितना बच जाएगा, अड़तीस में से ग्यारह को अगर माइनस कर दें तो ये बच जाएगा सत्ताईस। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न, अठारह है, तेईस है, सत्ताईस है, तीस है, बत्तीस है, तैंतीस है। अगला हमें निकालना है कि अगला क्या होगा। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो अगर इसको हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करें तो ये क्या हो जाएगा, अठारह से तेईस, तो इसका मतलब है कि पाँच प्लस किया गया है, और तेईस से सत्ताईस चार प्लस किया, सत्ताईस से तीस तीन प्लस किया, तीस से बत्तीस दो प्लस किया, बत्तीस से तैंतीस एक प्लस किया। तो इसका मतलब है अब कितना प्लस करना हम लोग को, जीरो, क्योंकि एक क्रम में आ रहा है। तो अगर तैंतीस में जीरो जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, तैंतीस ही रहेगा, यानी ऑप्शन नंबर तीन इसका सही है। ठीक है, चलिए अब देखिए थोड़ा अलग टाइप का है, तो यह भी उसी टाइप से बनाना है हम लोगों को। चलिए इसको बनाते हैं। पहले क्या करेंगे कि इसका हम क्रम लिख लेंगे तो आसान हो जाएगा। देखिए बी अल्फ़ाबेट में कितना नंबर पे है, दो नंबर पे, ई कितना पे है, पाँच नंबर पे, आई है नौ नंबर पे, एन है चौदह नंबर पे और टी है बीस नंबर पे। अगला हमको निकालना है, तो इसका डिफरेंस देख लेते हैं, पता चल जाएगा। तीन से पाँच, दो से पाँच हो रहा है, तीन का डिफरेंस है, पाँच से नौ हो रहा है, चार का डिफरेंस है, नौ से चौदह, पाँच का डिफरेंस है, चौदह से बीस, छः का डिफरेंस है। निश्चित रूप से अगला डिफरेंस क्या आएगा, सात का। तो बीस में अगर हम लोग सात को जोड़ें तो कितना आता है, सत्ताईस होता है, और सत्ताईस पे तो कोई संख्या है नहीं, लास्ट छब्बीस पे क्या है, जेड है। तो उसके बाद क्या होगा, फिर ए से शुरू हो जाएगा, तो बीस सात सत्ताईस होता है, छब्बीस पे जाकर ख़त्म हो गया, फिर ए से शुरू होगा, तो ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तेरह नंबर का प्रश्न देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर क्या है कि आप पहले प्रयास कीजिएगा फिर उसके बाद सॉल्यूशन देखिएगा। यहाँ पे डी है, डी है कितना नंबर पे, फोर। चलिए इसको देख लेते हैं। तो छत्तीस है, उनचास है, चौंसठ है, तो छः का वर्ग है, फिर सात का वर्ग है, फिर क्या है, आठ का वर्ग है। तो अब कितना का वर्ग आना चाहिए, नौ का वर्ग आना चाहिए। ठीक है, तो नौ का वर्ग आएगा तो कितना हो जाएगा, इक्यासी। लेकिन इक्यासी तो यहाँ तीन ऑप्शन में है, तो इससे कुछ भी नहीं पता चला। ये तो कंफर्म हो गया कि ऑप्शन नंबर चार गलत है, लेकिन इस तीन में से कौन सा सही है, इसको निकालने के लिए क्या करते हैं, यहाँ देखिए डी कितना नंबर पे है, चार नंबर पे, एफ कितना पे है, छः नंबर पे, एच कितना पे, आठ नंबर पे। तो चार छः आठ आया तो अब क्या आना चाहिए, दस, दो दो प्लस किया हुआ है तो दस आना चाहिए, और दस नंबर पे अल्फ़ाबेट में क्या है, जे, और आया कितना था वर्ग, इक्यासी, तो जे इक्यासी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर थ्री सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं, D Z E Y F X G W, तो अगला कौन सा होगा हमको निकालना है। तो चलिए इसको करते हैं सॉल्व।
तो इसमें किस तरह से है, डी है इसमें, इसमें ई है, एफ है, जी है। देखिए शुरू का देखना है आपको, यहाँ पर क्या है डी, इसमें शुरू में ई, इसमें एफ, इसमें जी, अगला क्या होगा, एच होगा निश्चित रूप से। तो अभी दो ऑप्शन में एच दिखाई दे रहा है तो इससे पता नहीं चला। फिर अगला देखते हैं, जेड है, वाई है, एक माइनस कर रहा है, एक्स है एक माइनस किया, डब्लू है फिर एक माइनस किया, फिर एक माइनस अगर हम लोग करते हैं डब्लू से पहले को क्या हो जाएगा, भी। ठीक है, तो एच भी हमारा आ गया राइट आंसर।